हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर CBI SI की क्या जॉब प्रोफाइल होती है। और जैसा आपने थंबनेल देखा होगा कि आखिर ऐसा क्या रीज़न होता है कि मैक्सिमम जो सीजीएल से लोग CBI SI ज्वाइन करते हैं, मैक्सिमम लोग उसमें से क्विट कर देते हैं जॉब बीच में ही और कोई दूसरी जॉब सीजीएल के ले लेते हैं। या आप बहुत सारे लोगों को देखोगे कि पहले वो सीबीआई में ही सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पे थे और उन्होंने किसी ने ऑडिटर ले लिया, किसी ने एक्साइज ले लिया, किसी ने इनकम टैक्स ले लिया। तो क्या कारण होता है लोग कि यार इतनी बढ़िया, इतनी पावरफुल जॉब होती है, फिर भी लोग इसको बीच में क्विट कर देते हैं और ये बहुत सारे लोगों के साथ आपको मिलेगा। तो यार ऐसा क्या कारण है ना? और बहुत लोगों का ये ड्रीम है सीबीआई, काफ़ी लोगों ने मुझसे कमेंट में पूछा था इसके लिए, तो इसलिए मेरे को ये वीडियो थोड़ा सा अपलोड करना पड़ा। तो चलिए एक एक करके हम सारी बातें देखेंगे इसमें सब कुछ, और लास्ट में हम कट ऑफ भी देखेंगे कि सीजीएल 19 के लिए क्या रह सकती है। तो पहले हम बात करते हैं इसके जॉब प्रोफाइल की, काम क्या होता है CBI SI का। तो ये छियालीस सौ ग्रेड पे की जॉब होती है आपकी, और इन हैंड सैलरी आपको साठ हज़ार से पैंसठ हज़ार के बीच मिलता है, जो कि नॉर्मल जो छियालीस सौ ग्रेड पे की है, अदर जैसे सी एस एस हो गया आपका, इनकम टैक्स है, तो जिन जितनी भी छियालीस सौ ग्रेड पे है उसमें इसकी और इंटेलिजेंस ब्यूरो आई बी वाले की, इनकी ना आपकी सैलरी ज़्यादा होती है इन हैंड। रीज़न की इसमें एक आपको सिक्योरिटी अलाउंस मिलता है। तो एक तो ये है इसका कि छियालीस सौ ग्रेड पे में इसकी सैलरी आपका दिखाई दे रहा है। इसमें एक और फ़ायदा होता है CBI SI में कि इसमें एक तो वर्कलोड के कारण आपको ना तेरह महीने की सैलरी दी जाती है। मतलब आप जितने भी डिपार्टमेंट में जॉब करते हो तो हर महीने की सैलरी बनती है, यानी बारह महीने होते हैं तो बारह मंथ की ही सैलरी होती है। लेकिन सीबीआई जो होता है आपका, उसमें आपकी जो सैलरी होती है वो तेरह मंथ की मिलती है। जो आखिरी वाला महीना होता है उसमें दो महीने की सैलरी आपको क्रेडिट की जाती है आपके अकाउंट में। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है इस जॉब के लिए। इस पोस्ट के लिए बच्चे आपको कुछ फिजिकल रिक्वायरमेंट होती है। नोटिफिकेशन आप एक बार पढ़ लोगे कि आपकी हाइट की क्या ज़रूरत होती है और आपकी आई साइट की क्या ज़रूरत होती है। इसमें सिक्स बाई सिक्स, तो लोग बहुत बार मुझसे कमेंट में ये भी पूछते हैं या टेलीग्राम पर भी मैसेज करते हैं कि मेरी चश्मे को चश्मा लगा हुआ है, मेरा पावर इतना है। तो देखिए सिक्स बाई सिक्स के लिए चश्मा होना कोई वो नहीं है कि चश्मा नहीं होगा तो ही होगा, तो सिक्स बाई सिक्स चश्मे लगा करके भी हो जाता है। तो ये आप किसी जहाँ पर डॉक्टर आपका आँख वाला होता है उससे आप चेक करवा सकते हो सिक्स बाई सिक्स है कि नहीं है। चश्मा कोई दिक्कत नहीं होता, आपका कितने भी पावर का है वो कोई इशू नहीं आएगा इसमें, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। बात करते हैं हम इसके कि जो आपकी जॉब लगेगी सीजीएल में इसके थ्रू, तो आपको सीधा जॉब पर नहीं भेजा जाता है। सबसे पहले इसकी ट्रेनिंग होती है। बाकी की हम बात करें तो आपको बहुत जगह पर बिना ट्रेनिंग के ही काम पे लगा दिया जाता है, जॉब पे लगा दिया जाता है, और हो सकता है बाद में आपको ट्रेनिंग पर भेजा जाए, क्योंकि उसमें ट्रेनिंग की उतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती। लेकिन सीबीआई में आपको पहले आपको ट्रेनिंग करवाते हैं और एक साल की पूरी ट्रेनिंग चलती है जो कई फेज़ में होता है आपका। और ये सीबीआई एकेडमी गाज़ियाबाद में है, पूरे ऑल इंडिया का एक ही है आपका सी एकेडमी, जो ट्रेनिंग एकेडमी है गाज़ियाबाद में, और बहुत ही बढ़िया एकेडमी है और बहुत ही अच्छी ट्रेनिंग होती है, ठीक है।
पूरे एक साल में आपको बहुत तरह से चीज़ों से, क्लासरूम प्रोग्राम से लेकर के आपको और पुलिस स्टेशन से लेकर के आपको पूरा सब कुछ उसमें कराया जाता है। फिर जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है तब आपको पोस्टिंग दी जाती है। मैक्सिमम जो पोस्टिंग होती है आपको सीबीआई के हेड ऑफिस में ही पोस्टिंग की जाती है, जो कि दिल्ली में आपका है। और सीबीआई के डिफरेंट डिफरेंट विंग्स होते हैं और उस डिफरेंट विंग्स में आपको किसी में भी पोस्टिंग दी जा सकती है। जैसे आप समझिए कि बहुत सारे केसेस होते हैं, क्योंकि आपको केसेस का इन्वेस्टिगेशन करना होता है। तो जैसे मान लीजिए फाइनेंशियल से रिलेटेड है, पैसे से लेन देन से कोई हेरफेर हुआ, या कोई मर्डर से रिलेटेड है आपका, या कोई ऑनलाइन कोई ऐसा फ्रॉड है, तो अलग अलग विंग्स बनाए गए हैं आपके सीबीआई में, तो आपको किसी में भी पोस्टिंग मिल सकती है इसमें, ठीक है। अच्छा, आपका जो जॉब होता है, आपका आपका जॉब होता है कि किसी भी इन्वेस्टिगेशन में अपने आईओ की हेल्प करना होता है, या आपके सीनियर की जो होती है हेल्प। आईओ होता है किसी भी कोई केस जो होता है आपका, उसका एक इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होता है, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर होता है। और जनरली ये डीएसपी रैंक ना, डीएसपी जो रैंक होती है उससे ऊपर के रैंक के अधिकारी होते हैं, या डीएसपी ही होता है आपका आईओ। और उसको आपको हेल्प करनी होती है, उसके साथ में जाना होता है। और आपको कोई भी जैसे भी सर्च करने है, कोई भी पूछताछ करनी, ज़्यादातर इसमें काम पूछताछ का ही होता है आपका। तो इंक्वायरी में आपको इनकी हेल्प करनी होती है, तो ये आपका जॉब रोल होता है। तो सारा पूरा बेसिक काम आपका इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड है आपका। बात कर लेते हैं प्रमोशन की, तो पहला प्रमोशन आपका पहले इंस्पेक्टर की पोस्ट पर होता है, सब इंस्पेक्टर से। देन आप डीएसपी की रैंक पर प्रमोट होते हो, और फिर एसपी, और शायद मैक्सिमम लोग एसपी रैंक से ही रिटायर हो जाते हैं जो सीबीआई एसआई ज्वाइन करते हैं, ठीक है। तो ये इसका रहा पूरा काम इसका, और इसका ये रहा प्रमोशन आस्पेक्ट। अब हम थोड़ा इसके कुछ फ़ायदे देखते हैं इस पोस्ट की। ये तो रहे आपके, कुछ अलग से देखते हैं ध्यान से फ़ायदे क्या हैं। सबसे पहली चीज़ कि इस पोस्ट में सबसे ज़्यादा सैलरी है। बहुत सारे लोग सिर्फ सैलरी का ही रखते हैं, पैसे का। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जॉब को जॉब को सिलेक्ट करते हैं एसएससी की, वो पैसे को देख कर ही सिलेक्ट करते हैं। तो सबसे ज़्यादा सैलरी मिलती है सीबीआई में, एसआई में। दूसरी बात करें फ़ायदे की, तो आपकी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट होती है। बस आप किसी को बता भी देते हो कि मैं सीबीआई में हूँ, बहुत सारे काम आपके हो जाते हैं ऐसे। और आप समझ रहे हो कि हमारे इंडिया में चाहे हम जिस सोसाइटी में रहते हैं वहाँ पर पावर की और नाम का कितना कुछ बोलबाला है, है कि नहीं है। तो इसमें आपका सोसाइटी में बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट होती है, ठीक। बात कर लेते हैं पोस्टिंग की, तो मैक्सिमम पोस्टिंग आपकी दिल्ली में ही है। मैक्सिमम क्या दिल्ली में ही पोस्टिंग होती है सब इंस्पेक्टर की, हेड क्वार्टर है वहाँ से। उसके बाद अगर आपको कोई ऐसा कुछ रहा तो रीजनल ऑफिस भी होती है सीबीआई की, वहाँ भी भेजा जा सकता है या आप वहाँ भी ट्रांसफ़र करवा सकते हो। स्टार्टिंग में इनिशियली सबको पोस्टिंग दिल्ली में ही मिलती है, नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा मान के चलो दिल्ली में ही होती है, ठीक है। ये इस पोस्ट का फ़ायदा है। बात कर लेते हैं और कुछ फ़ायदे की, तो इसकी ट्रेनिंग जो होती है बच्चे, ये बहुत ही मतलब कह सकते हो आप कि इससे बढ़िया ट्रेनिंग आपको सीजीएल की किसी भी जॉब में नहीं मिलेगी या किसी भी जॉब में आपको नहीं मिलेगी, बिकॉज इसमें सब कुछ एकदम बेसिक से लेकर के सब अच्छे तरीके से कराया जाता है। ट्रेनिंग कराने वाले भी बहुत अच्छे होते हैं। वहाँ पर जितने भी आपको इक्विपमेंट दिए जाते हैं, लैब जितनी भी होती है उनकी सब एक क्वालिटी की होती है आपकी, और ऐसे ऐसे आपको वहाँ पर इक्विपमेंट में मिलेंगे जो आपको बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट देंगे आपको, या फिर आप ऐसे समझ सकते हो कि बहुत ज़्यादा एक्सपोजर वहाँ पर मिलेगा ट्रेनिंग टाइम पर, ठीक है।
उसके बाद हम बात करें कि जब आप इन्वेस्टिगेशन करते हो तो इन्वेस्टिगेशन में आप यार बहुत सारे लोगों से, क्योंकि बहुत सारे केसेस ऐसे भी मिलते हैं जो हाई प्रोफाइल केस होते हैं, तो उस केस में आपके कॉन्टैक्ट बहुत अच्छे बन जाते हैं, जान पहचान बन जाते हैं। वो अलग बात है कि लोग क्रिमिनल है तो उनसे जान पहचान, लेकिन वैसे भी पूछताछ में आपके कॉन्टैक्ट बन जाते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, डालता है आपका, ठीक है। तो ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा कि ये भी एक बेनिफिट में ही आपका आता है। इसमें आपके पॉलिटिशियन से लेके बहुत सारी चीज़ें हैं, क्योंकि के सी बी आई को केस छोटे मोटे तो दिए नहीं जाते, हाई प्रोफाइल केस भी मिलते ज़्यादातर, तो उस केस में आपके कॉन्टैक्ट बहुत सारे बनते हैं और वो आगे काम भी आते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। बात करते हैं छठा पॉइंट के, तो यार देखिए डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम इसमें होता है सीबीआई में, जो कि सर चार साल की सर्विस के बाद आप दे सकते हो, ठीक है। और उसके बाद आप सीधा डीएसपी के रैंक पर प्रमोट हो जाते हो अगर आप ये एग्ज़ाम क्लियर कर देते हो। ये चार साल वाला या थोड़ा सा देख लेना एक बार, ठीक है। लेकिन ये डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम आप सीबीआई में होता है एसआई का, और वो आप दे करके डीएसपी रैंक तक प्रमोट होगे। और ये बहुत ही बड़ी पोस्ट होती है डीएसपी की, क्योंकि आप सीधा बन जाते हो आईओ। और आईओ मैंने बताया कि सीबीआई में आईओ की बहुत ज़्यादा वैल्यू है, because आप किसी भी केस के जब इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर होते हो तो पहले तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, और आपके जितने भी फैसले होते हैं वो बहुत कुछ मायने रखते हैं किसी एक केस से रिलेटेड, क्योंकि ये किसी की ज़िंदगी और मौत तक भी हो, होता है फैसला, तो बहुत सोच समझ के और बहुत सारी चीज़ें आपको लेनी पड़ती हैं फैसले। तो ये बहुत बड़ी पोस्ट होती है C B I S I की। पुलिस के डीएसपी की बात करें तो उतना ज़्यादा नहीं होगा जितना कि C B I S I की। बात करते हैं हम लोग यार कि और कुछ पॉइंट की, तो जब आप इन्वेस्टिगेशन करते हो बच्चे, तो इन्वेस्टिगेशन में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है, क्योंकि इसमें चीज़ें, पहले तो मैंने बताया आपको छोटे मोटे केस नहीं है कि छोटे मोटा कोई ऐसा चोरी हो गई पकड़ लिए, पकड़ने भेज दिया आपको। बहुत सारे बड़े बड़े केसेस होते हैं जो पुलिस से, जब देखिए जब कोई सॉल्व केस पुलिस से सॉल्व नहीं हो पाता, यहाँ तक कि आपकी सीआईडी से भी सॉल्व नहीं हो पाता, तब वो केस आपको पता ही है, सब जानते हो उस बारे में, तब वो केस रेफर करा जाता है सीबीआई को। तो आप समझ सकते हो कि उसमें कितना कुछ रहे होंगे खेल, पुलिस कई बार हेर फेर कर देती है, कई लोग मिले होते हैं, कितने सारे आपके फैक्ट्स को वो कर दिया जाता है, आपका तोड़ मरोड़ दिया जाता है। और फिर सीबीआई जब उसको इन्वेस्टिगेट करना चा, चालू करती है तो कैसे कैसे कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं उनको। तो ये सब चीज़ें हैं, तो बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा और बहुत ही तगड़े लेवल का काम है इसमें, आप समझ पा रहे होगे इस बात को, ठीक है। और हमने बहुत को हद तक तो चीज़ें देखी अपने सीबीआई का जो केस चला था वो उसका एसएससी वाला, तो उसमें भी देखा था आपने कि भले कोर्ट से कुछ भी जो भी आया, लेकिन एक जो चीज़ सही हुई थी वो सीबीआई इन्वेस्टिगेशन, ठीक है। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें खोल के रख दी थी सामने, है ना, कि कहाँ से क्या मैटर था, क्या चीज़ था। तो इनका इन्वेस्टिगेशन बहुत बढ़िया हुआ था। अपने जो सीबीआई का जो, जो पेपर लेट वो होते आपके लीक हुए थे, सीजीएल सत्रह वाला स्क्रीनशॉट जो वायरल हुए थे, सभी को पता है उसकी, ठीक है। अब हम बात करते हैं यार दिक्कतों की बात करते हैं हम लोग, ये ध्यान से समझना आप क्या कारण होता है क्विट करने का, जो थंबनेल था। देखिए सबसे रीज़न बड़ा इसमें होता है, सबसे पहला रीज़न कि इसमें वर्कलोड।
सीजीएल की सभी जॉब से सबसे ज़्यादा वर्कलोड इस जॉब में आपका है। और आप कहोगे यार वर्कलोड तो सबको ही, काम तो करना ही है तभी तो पैसा मिलेगा, बिल्कुल सही बात होता है। लेकिन यार जो वर्कलोड होता है वो भी कई तरह के होते हैं आपको, है ना। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके चीज़ों में बैलेंस नहीं कर पाती, उसमें से ये एक आता है। तो सबसे पहला आता है इसका वर्कलोड। दूसरा होता ये है कि आपको ना इन्वेस्टिगेशन का ही काम है आपको, तो आपको इन्वेस्टिगेशन के लिए हमेशा बाहर ही रहना होता है। पता चला कोई केस है उससे रिलेटेड उस आदमी से पूछताछ करनी है, उसको समन भेजना है, उसके उससे उससे आपको करना है, तो आपको हमेशा फील्ड में भाग दौड़ ही लगी रहती है, है ना। और होता ये है कि कोई केस से रिलेटेड आपको हो सकता है कि जिस जगह मान लो आपकी पोस्टिंग दिल्ली में ही है, तो आपको दिल्ली से बाहर दूर भी जाना होता है और ये जाना ही पड़ता है आपको, है ना। किसी केस केस का लीड मान लीजिए आपका कोलकाता में मिला आपको, या कुछ लग रहा है आपको वहाँ पर सर्च करना है आपको, तो आपको जाना पड़ेगा टीम के साथ। तो इसमें टूर और ट्रैवल का काम बहुत ज़्यादा होता है बच्चे। और ये मैंने बताया कि जहाँ भी ट्रैवल का काम, जैसे मैंने डबल ए ओ बताया था आपको, ये वहाँ पर आपके लिए चीज़ें हेक्टिक बन जाती हैं, इसको ध्यान से समझिएगा। बात करें अगली जॉब टाइमिंग की, तो बहुत सारे लोग का यार आगे की यूपीएससी या किसी और एग्ज़ाम की तैयारी के लिए होता है। मैं आपको बता दूँ, अगर आप यूपीएससी के लिए सोच रहे हो सीबीआई ले करके मैं यूपीएससी की तैयारी करूँगा, तो आप और भी देखो, ऐसा नहीं कि आप सिर्फ मेरी वीडियो देख करके या मेरी बातों को समझ करके आप चीज़ सीधा चुन लेते हो, और कोई करेगा भी नहीं, ये तो सीजीएल निकाले हो, इतना आपके पास दिमाग है भी, क्योंकि आप दस जगह चीज़ें सेलेक्ट करते हो, फिर देख के आप अपना फैसला करते हो। तो जब आप ये अगर सोचो यूपीएससी के लिए, तो मेरी अगर आप राय लोगे तो आप इसको नहीं ऑप्ट करना। रीज़न है कि आप इसमें जॉब के, जॉब के साथ स्टडी का तो बहुत ही मुश्किल है। बाकी आप और लोगों से कंसल्ट कर सकते हो, या जो जॉब में भी हैं C B I S I में, आप उनसे भी पर्टिकुलरली बात कर सकते हो, लोग बात करेंगे, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो एक ये दिक्कत है आपकी कि स्टडी कंटिन्यू करना बहुत मुश्किल होता है इसमें। बात करें पाँचवें पॉइंट की, देखो यार सीबीआई में ना स्टाफ की बड़ी दिक्कत है, स्टाफ की बड़ी कमी है। तो होता ये है कि आपको असिस्ट करने के लिए, जैसे आप एसआई की पोस्ट पर हो, सब इंस्पेक्टर, तो आपके नीचे आपका एक वो होना चाहिए टैक्स असिस्टेंट, या एक तरह कह सकते हो कि पीए होना चाहिए, या मान लीजिए कि आप सीएचएसएल से कोई बंदा होना चाहिए जो कि सीएचएसएल से लगते हैं आपके, है ना। तो यार होता ये है कि इतने ज़्यादा ना स्टाफ नहीं है वहाँ पर, तो छोटे-छोटे काम के ना आपको खुद ही करने होते हैं। जैसे मान लीजिए कोई केस से रिलेटेड आपको कोई फ़ोटो कॉपी ही कराना है, या किसी को कुछ छोटा-छोटा काम है आपको, ये काम आपको खुद ही करने होते हैं, है ना। अगर आपको वो केस मिला हुआ है तो फ़ोटो कॉपी से रिलेटेड छोटे-छोटे काम आप किसी को सोचो कि अगर कोई एम टी एस है उसको भेज के करवा लूँ, तो बहुत दिक्कत हो जाती है। कई बार स्टाफ की बड़ी दिक्कत रहती है। एक तो ये है स्टाफ की कमी, तो वर्कलोड बहुत ज़्यादा है। दूसरा हम बात करें कि यार फैसिलिटी नहीं है आपको। देखो फैसिलिटी का इन द सेंस क्या है कि जैसे सपोज़ करिए आप दिल्ली में हो और आपको नोएडा में या गुड़गांव में या फिर कहीं हरियाणा में आपको रेड करने, सर्च करने जानी है, या दिल्ली में ही कहीं मान लीजिए आपको किसी से कोई पूछताछ करनी है, तो आपको उनके सीबीआई की तरफ से कोई गाड़ी या कोई स्टाफ नहीं मिला होता है कि आपको वहाँ तक लेके जाए। आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट का ही यूज़ करना होता है, या तो फिर अपनी गाड़ी रखो आप, लेकिन आप समझ रहे हो कि सब स्टार्टिंग में लगोगे तो सब अपनी गाड़ी नहीं ले सकते और ये पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो आपको मेट्रो का ही, बस का ही यूज़ करना होता है। और दिल्ली में आप समझ सकते हो ट्रैफिक का क्या सीन है, है ना। या मैक्सिमम आपको दिल्ली में ही पोस्टिंग या कहीं भी जा रहे हो आप, तो आपको खुद ही अपना मैनेज करना होता है। वो अलग बात है कि आप उसको क्लेम कर सकते हो, लेकिन यार वो ठीक है, आप धक्के मुक्के तो खाते ही हो, बात आपका। तो ये एक बहुत बड़ा इशू रहता है कि आपको फैसिलिटी, अब वही गाड़ी वाड़ी की गाड़ी शायद सिर्फ एसपी रैंक से ऊपर वालों को ही शायद मिलती है, एसपी को ही मिलती है, है ना। और वो भी आपने कि एसपी की गाड़ी आप लेके उनसे बोल के चले जाओ या उनको आपको दे देंगे वो, ये भी ध्यान रखिएगा आप, है ना। तो ये भी एक दिक्कत है आपका। फैमिली लाइफ बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती है, इसमें ध्यान रखना। तो यार हम सब फैमिली से बंधे हुए, तो अगर मान लीजिए आप, आपकी शादी भी होगी, मैरिड भी होगी, तो आप एक बार यार दिक्कत हो जाती है। डबल ए ओ में भी ये बहुत लोगों ने अपना दर्द ये बताया था कि फैमिली को टाइम नहीं दे पाते हैं। तो एक तो फैमिली लाइफ बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती है आपकी, है ना। होता ये कि अगर आपका फैमिली सपोर्टिव है, सब समझने वाले हैं तो, तो फिर ठीक है, अगर फिर समझ रहे हो नहीं समझने वाले हैं तो फिर क्या ही है, है ना। बात करते हैं हम अगले पॉइंट की यार। तो यार ये भी है फैमिली लाइफ वाला ही, बहुत सारे केस में लोगों को यार मेंटल पीस चाहिए होता है, तो उस केस में भी लोग इसको क्विट करके सोचते हैं कोई और छोटी सी जॉब पकड़ लें या ऑडिटर पकड़ लेते, इस कारण, कारण से अभी आपको मिलते हैं ये। और कुछ केस जो होते हैं बहुत सेंसिटिव केस होते हैं, क्योंकि सीबीआई के केसेस पता ही आपको कैसे होते हैं। तो यार अगर मान लीजिए आप उतना ज़्यादा नहीं हो ओपन माइंडेड, या आप क्या ब्रॉड माइंडेड नहीं है, या फिर हो सकता है कि माइंडली आप उतने ज़्यादा वो नहीं हो, फिट नहीं हो, तो आपको डिस्टर्ब भी कर सकता है कई दिनों तक। हो सकता है रात में सोने में दिक्कत हो जाए आपको, या फिर कुछ ऐसी प्रॉब्लम, कई बार होता है ऐसा, है ना, कि अचानक से कोई मर्डर केस है या कोई ऐसी चीज़ है तो आपको झकझोर सकता है अंदर से चीज़ें। तो ये भी एक है, लेकिन अब काम है तो धीरे धीरे सीख जाओगे आप, ये भी एक पॉइंट है आपका, ठीक है। तो यार इतने सारे कारण हैं यार, मैक्सिमम जो कारण होते हैं लोगों को क्विट करने के, वर्कलोड, फैमिली का टाइम नहीं देना पाना, टूर ट्रैवल बहुत ज़्यादा है, छोटे छोटे केस के लिए भागना, कोर्ट कर, कोर्ट के चक्कर तो लगने ही लगने हैं आपको, है ना। केस ही कोर्ट में चलना है तो आए दिन लगा रहेगा, किसी को उठाकर पेश करने ले जाना है आपको, है ना। पूरी जिम्मेदारी आपकी रहेगी उसकी कि वहाँ से उसको ले आ, गिरफ्तारी से करने से लेकर के पेश करने से लेकर के कहीं कुछ उसको हो ना जाए, कहीं वो भाग ना जाए, बहुत सारी चीज़ें रहती हैं आपको, प्रेशर बहुत रहता है। देख लेते हैं CUTOFF क्या रह सकती है सी जी एल उन्नीस के लिए। तो इस बार वैकेंसी ठीक है आपकी सी जी एल उन्नीस में सी बी आई एस आई की। तो यू आर के लिए छः सौ तीस से छः सौ पैंतीस, ई डब्ल्यू एस के लिए छः सौ बीस से छः सौ पच्चीस, ओ बी सी छः सौ बीस से छः सौ पच्चीस। एक्चुअली में ना ये आपका छः सौ यहाँ पर गलत हो गया है, बीस नंबर का छः सौ दस से छः सौ पंद्रह था, ये कर लीजिएगा, चेंज कर लीजिएगा। ओ बी सी का छः सौ दस से छः सौ पंद्रह है, मैं लिख देता हूँ दोबारा से। एस सी का ठीक है, पाँच सौ साठ से पाँच सौ पैंसठ, एस टी का पाँच सौ चालीस से पाँच सौ पैंतालीस, ये आउट ऑफ सेवन हंड्रेड है टोटल मिला करके, टीयर थ्री मिला करके, है ना। मेरे हिसाब से यही रह सकती है। तो और कोई भी कोई डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, है ना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक अलग टॉपिक के साथ, ठीक है।